हेलो स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। मैं Hindi की टीचर प्रीति। आज मैं आप लोगों को Hindi कोर्स बुक का पाठ ग्यारह, टेसू राजा बीच बाजार कविता को पढ़ाऊंगी। बच्चों, इस कविता को मैंने पढ़ाने से पहले आपको कुछ कठिन शब्द बताए थे टेसू राजा बीच बाजार के बारे में, ठीक है? तो उस कठिन शब्द को अगर आप याद कर लिए होंगे तो आपको इस कविता को पढ़ने में, समझने में बहुत ही आसानी होगी। तो चलिए पढ़ते हैं इस कविता को। टेसू राजा बीच बाजार खड़े हुए ले रहे अनार। इस अनार में कितने दाने, जितने हो कंबल में खाने। कितने हैं कंबल में खाने, भेड़ भला क्यों लगी बताने। एक झुंड में भेड़े कितनी, एक पेड़ पर पत्ते जितने। एक पेड़ पर कितने पत्ते, जितने गोपी के घर लत्ते। गोपी के घर लत्ते कितने, कलकत्ते में कुतरे कुत्ते जितने। बीस लाख तेईस हजार दाने वाला एक अनार, टेसू राजा कहे पुकार, लाओ मुझको दे दो चार। ठीक है, तो मैंने इस कविता को पढ़ा। चलिए इस कविता के अब हम अर्थ को समझते हैं। टेसू राजा बीच बाजार एक कविता, एक लोकगीत पर आधारित कविता है। इस कविता के टेसू राजा के बारे में बात की गई है कि टेसू राजा बाजार में अनार ले रहे हैं। तो चलिए इस कविता के अर्थ को समझते हैं। टेसू राजा बीच बाजार खड़े हुए ले रहे अनार। इस कवि ने, ठीक है, इसमें कवि ने बीच बाजार में अनाज खरीदने पहुँचे हैं। जो कवि हैं वो बीच बाजार में अनार खरीदने पहुँचे। टेसू राजा के विषय में बताया गया है। इसमें कवि ने क्या किया है कि बीच बाजार में अनार खरीदने कौन पहुंचा है, टेसू, तो उसके बारे में बताया गया है। टेसू राजा बीच बाजार में अनार लेने के लिए खड़े हैं। वे पूछते हैं इस अनार में कितने दाने हैं। उन्हें उत्तर मिलता है जितने कंबल में खाने होते हैं। तो देखिए बच्चों, इस कविता के अर्थ है कि जो एक टेसू राजा जो हैं, जो इसमें कवि ने उनके बारे में चर्चा की है, उनके बारे में बताया है कि टेसू राजा बाज़ार में क्या लेने गए हैं। तो जो टेसू राजा हैं वो बीच बाज़ार में खड़े हैं, ठीक है, और अनार लेने के लिए खड़े हैं। क्या लेने के लिए बच्चों? अनार। तो इनका प्रश्न रहता है कि इस अनार में कितने दाने, ठीक है। टेसू राजा पूछते हैं कि इस अनार में कितने दाने हैं, तो उन्हें उत्तर मिलता है जितने हो कंबल में खाने, ठीक है, जितने हो कंबल में खाने।
ठीक है, तो कंबल में खाने जितने होंगे उतने ही इस अनार में दाने हैं। कितने हैं कंबल में खाने, भीड़ भला क्यों लगी बताने। फिर प्रश्न है, पूछे हैं टेसू राजा कि कितने हैं कंबल में खाने, ये भीड़ भला क्यों लगी बताने। ठीक है, एक झुंड में भेड़ें कितनी, एक पेड़ पर पत्ते जितने। फिर टेसू राजा का प्रश्न रहता है कि एक झुंड में भेड़ें कितनी, झुंड यानी कि समूह, तो एक समूह में भेड़ें कितनी, कितनी भेड़ें हैं एक समूह में, तो उन्हें उत्तर मिलता है कि एक पेड़ पर पत्ती जितनी, जितना कि एक पेड़ पर पत्ती होगा उतना एक झुंड में भेड़ें होंगी। ठीक है, आगे देखिए, एक पेड़ पर कितने पत्ते, ठीक है, एक पेड़ पर कितने पत्ते, जितने गोपी के घर लत्ते। तो यहाँ पे पूछा गया है कि एक पेड़ पर कितने पत्ते हैं, तो जितने गोपी के घर लत्ते हैं, लत्ते यानी कपड़ा, तो एक पेड़ पर उतने ही पत्ते हैं जितने कि गोपी के घर कपड़े हैं। ठीक है, यहाँ पे बताया गया है कि गोपी के घर जितने कपड़े हैं उतने ही पत्ते एक पेड़ पर हैं। गोपी के घर लत्ते कितने, कलकत्ते में कुत्ते जितने। फिर टेसू राजा का प्रश्न होता है कि गोपी के घर लत्ते कितने, तो उन्हें उत्तर मिलता है कि कलकत्ते में कुत्ते जितने। देखिए गोपी के घर उतने कपड़े हैं, उतने लत्ते हैं जितना कि कलकत्ते में कुत्ते हैं। ठीक है, आगे देखिए, बीस लाख तेईस हजार दाने वाला एक अनार, टेसू राजा कहे पुकार, लाओ मुझको दे दो चार। ठीक है, तो देखिए आपका ये उत्तर मिल गया कि एक अनार में कितने दाने होते हैं, तो बीस लाख तेईस हजार। एक दानों, एक जो अनार होता है उसमें कितने दाने होते हैं, तो यहाँ पे बताया गया है बीस लाख तेईस हजार। और टेसू राजा बोल रहे हैं, पुकार रहे हैं, कह रहे हैं कि लाओ मुझको भी दे दो चार, मुझे भी अनार दे दो चार, मुझे भी अनार चाहिए। बीस लाख तेईस हजार दाने वाला एक अनार मुझे भी दो चार दे दो। तो ये कविता बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इस कविता को जब आप पढ़िएगा तो बहुत अच्छा लगेगा, बहुत सम, बहुत ही इंटरेस्टिंग कविता है। तो आपने देखा कि इस कविता में क्या पढ़ा, तो सबसे पहले आपने इसमें पढ़ा कि टेसू राजा एक हैं जो कि बाज़ार में अनार लेने गए हैं, बीच बाज़ार में खड़े हैं और अनार लेने गए हैं। और उनका प्रश्न होता है कि इस अनार में कितने दाने हैं, तो उनको उत्तर मिलता है कि जितने कंबल में खाने हैं। ठीक है, फिर उनका प्रश्न अगला रहता है कितने हैं कंबल में खाने, तो उनका उत्तर रहता है भीड़ भला क्यों लगी बताने। ठीक है, तो एक झुंड में भेड़े कितने, फिर पूछा गया कि एक झुंड में भेड़े कितने, तो जितने पेड़ पर एक पत्ती होती है, पेड़ पर पत्ती जितनी होती है उतने ही एक झुंड में, एक समूह में भेड़ें होती हैं। फिर आगे देखिए, एक पेड़ पर कितने पत्ते जितने गोपी के घर लत्ते, यानी कि एक पेड़ पर उतने ही पत्ते हैं जितने कि गोपी के घर लत्ते हैं। फिर अगला है गोपी के घर लत्ते कितने, यानी कि गोपी के घर लत्ते कितने, तो जितने कलकत्ते में कुत्ते हैं। तो देखिए अंत में इसका उत्तर मिलता है कि बीस लाख तेईस हज़ार दाने वाला एक अनार, ठीक है, कितने दाने वाला एक अनार है, तो बीस लाख तेईस हज़ार दाने वाला एक अनार है। और टेसू राजा कह रहे हैं, बोल रहे हैं कि मुझे दे दो चार। तो आपका ये कविता कंप्लीट हुआ बच्चों, और आपका होमवर्क है, आपका गृह कार्य है कि इस कविता को अच्छी तरह से कॉपी में लिखिए और याद कीजिए।